नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel gk spotcite में। तो हम सभी बिहार स्पेशल का जीके एमसीक्यू कर रहे हैं। पिछली वीडियो में हमने एक से लेके पचपन तक पचपन क्वेश्चन किए थे, एक से लेकर पचपन तक, और आज छप्पन से लेकर सौ तक एमसीक्यू करेंगे बिहार का, जो कि बिहार बिहार से रिलेटेड जो भी एग्जाम होते हैं उसके लिए ये हेल्पफुल रहने वाला है। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए प्रश्न जो है प्रश्न नंबर छप्पन, उससे वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्रश्न है छप्पन, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान ये हो जाएगा बिहार, तो ऑप्शन थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है छऊ बिहार के अतिरिक्त किस राज्य का भी लोक नृत्य है? तो बिहार जो बिहार में छऊ नृत्य होता है, यानी कि बिहार का लोक नृत्य है छऊ, और इसके अलावा किस राज्य में लोक नृत्य ये होता है छऊ? तो इसका नाम याद रख लीजिएगा, जो छऊ नृत्य होते हैं वो है झारखंड, इसे याद कर लीजिएगा आप सभी, झारखंड हो जाएंगे झारखंड। और बिहार में तो होता ही है बिहार, उड़ीसा, बिहार, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल भी याद रखेंगे, पश्चिम बंगाल। तो ये चार जो ज़िले हैं, चार जो राज्य हैं उसमें छऊ नृत्य होते हैं। तो बिहार के अतिरिक्त देखे जाए तो झारखंड ऑप्शन में नहीं है, और बिहार तो वो है ही, और उड़ीसा भी ऑप्शन में नहीं है। तो क्या ऑप्शन में है? पश्चिम बंगाल, उड़ी पश्चिम बंगाल जो है ऑप्शन में है, तो पश्चिम बंगाल को टिक करेंगे, यानी कि ऑप्शन एक सही आंसर हो जाएगा संतावन का। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार में कितने ज़िले हैं? तो सभी को पता है अड़तीस ज़िले हैं बिहार में। लोकसभा सीट की बात करें तो चालीस है, राज्यसभा की सीट की बात करें तो सोलह है, विधान परिषद की बात करें तो पचहत्तर है, और विधानसभा की बात करें दो सौ तैंतालीस है। तो ये सभी याद रखना है। अगला प्रश्न है, बिहार इस तरफ में, बिहार के इस तरफ के राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या है, इस दिशा में सबसे अधिक जनसंख्या है, ये पूछा जा रहा है। यानी कि बिहार का जो मैप है, बिहार का जो मैप है तो किस साइड में सर्वाधिक जनसंख्या पाया जाता है, ये आ, 59 है। तो ये देखेंगे उत्तर दिशा में जो है, उत्तर दिशा में अधिक जनसंख्या। बिहार लीग के अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे मौलाना मजरुल हक। इसे ध्यान में रखेंगे क्योंकि हो सके आगे प्रश्न देखेंगे तो उसमें रिपीट हो सकता है। तो मौलाना मजरुल हक जो हैं वो बिहार में होम रूल के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है 61 कि बिहार सरकार द्वारा शुरू की गई हर घर हर घर बिजली योजना कब आई थी? बिहार सरकार के द्वारा शुरू किया गया था हर घर बिजली योजना, तो ये कब लाई गई थी? तो ये लाई गई थी नवंबर 2016 को। ध्यान में रखेंगे, नवंबर 2016 को ये हर घर बिजली योजना आई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, एकीकृत विद्युत विकास योजना का मुख्य वस्तु क्या है? तो 62 का आंसर देखिए हो जाएगा सभी के लिए 24/7 शक्ति सुनिश्चित करना। ठीक है, यह था ऑप्शन, इसे ध्यान में रखेंगे, इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। अगला प्रश्न है, बिहार में मुखिया ने अपना इस्तीफा सौंपते हैं, यानी बिहार में जो है मुखिया अपना इस्तीफा किसे सौंपते हैं? तो देखिए चार गो चार प्रश्न है यहाँ पे दिया हुआ है, चार प्रश्न। और यहाँ देखेंगे तो जिला पंचायत राज अधिकारी को मुखिया अपना इस्तीफा सौंपते हैं। किसे? जिला पंचायत राज अधिकारी को। तो ये था 63 का आंसर टू, ऑप्शन टू था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन दक्षिण बिहार में स्थित है? तो देखिए अगर आपने बिहार का मैप अच्छा सा देखा होगा, ऑब्जर्व किया होगा, तो आप सभी अच्छे आसान से इसे आप आंसर कर सकते हैं। तो यहाँ पूर्णिया है, आरा है, गया है और राजगीर है, और दक्षिण बिहार पूछा जा रहा है, तो इसमें क्या हो सकता है? तो आप अगर मैप देखेंगे तो गया जो है ये दक्षिण में आता है, तो गया हो जाएगा इसका सही आंसर। ठीक है, अगला प्रश्न है, बिहार में पंचायत समिति निर्वाचित सदस्य ने अपना इस्तीफा किसे सौंपा, यानी कि किसे सौंपते हैं, ये प्रश्न है। तो 65 का आंसर हो जाएगा पंचायत समिति के प्रधान। अगला प्रश्न है, बिहार में सेवा का अधिकारी कानून कब लागू किया गया? यानी बिहार में सेवा का अधिकार, सेवा का अधिकार ये ही इम्पोर्टेंट है, सेवा का अधिकार कानून कब लागू किया गया? तो प्रश्न समझ में आ रहा होगा, सेवा का अधिकार पूछा गया है कि बिहार में सेवा का अधिकार कानून कब लागू किया गया, 66 का। तो ये 25 जुलाई 2011 को ये कानून लाया गया था, बिहार में सेवा का अधिकार 25 जुलाई 2011, ध्यान में रखेंगे।
और अगला प्रश्न है, बिहार में कौन सी महिला भारतीय राष्ट्रीय सेना यानी आज़ाद हिंद फौज में शामिल हुई थी? तो बिहार की कौन सी महिला पूछा जा रहा है कि बिहार की कौन सी महिला थी जो भारतीय राष्ट्रीय सेना यानी आज़ाद हिंद फौज में शामिल हुई थी? तो 67 का प्रश्न आंसर जो हो जाएगा, आशा सहाय जो थी ये बिहार से थी और ये आज़ाद हिंद फौज में शामिल हुई थी। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट प्रश्न है, इसे ध्यान में रखेंगे और याद भी रखेंगे। तो देखिए 2018 में ये प्रश्न आया है। अगला प्रश्न है, बिहार में रेलवे का पहिया बनाने का कारखाना स्थित है। तो ये स्थित है छपरा में। तो प्रश्न एक ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है? देखिए थोड़ा यहाँ पे मैं डिस्कशन करूँगी, इसे याद रखेंगे। बिहार के किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है? तो सर्वाधिक लिंगानुपात पहले समझते हैं, लिंगानुपात क्या होता है। तो लिंगानुपात क्या है? तो एक हज़ार, वन थाउजेंड, एक हज़ार पुरुष पे कितनी महिलाएं हैं, ये होता है लिंगानुपात। तो सर्वाधिक लिंगानुपात की बात करें तो गोपालगंज का है लिंगानुपात। कितना है गोपालगंज का? तो एक हज़ार इक्कीस। ये एक हज़ार इक्कीस जो है ये क्या है? ये है महिलाओं का लिंगानुपात, यानी कि वन थाउजेंड, वन थाउजेंड पुरुष पे क्या है, एक हज़ार इक्कीस महिला है। तो ये ज़्यादा हो गया, तो सर्वाधिक लिंगानुपात गोपालगंज का है। अगर कम की बात करें तो, तो कम की बात करें तो कम किसका है? मुंगेर, बिहार का जो मुंगेर जिला है, बिहार का मुंगेर जिला, उसमें लिंगानुपात कम है। अब कितने कम है? तो आठ सौ छिहत्तर क्या है, महिलाओं का लिंगानुपात है। तो ये कम हुआ क्योंकि वन थाउजेंड से ये बहुत कम है, कितने हैं? मात्र आठ सौ छिहत्तर है। अगर बिहार का लिंगानुपात पूछा जाए तो, तो बिहार का लिंगानुपात नौ सौ अठारह है, ध्यान में रखेंगे। या फिर कहीं कहीं अगर दे दे नौ सौ सोलह तो ये भी सही हो जाएगा। अगर भारत का लिंगानुपात पूछे तो, तो भारत का लिंगानुपात भी याद रखना है, कितने हैं? नौ सौ तैंतालीस, इसे भी ध्यान रखेंगे। तो ये 69 जो प्रश्न था काफ़ी इम्पोर्टेंट था, क्योंकि एक प्रश्न से कितने सारे प्रश्न बन गए, ठीक है, ध्यान में रखेंगे इसे। अगला प्रश्न है, बिहार किस जिले में महिला साक्षरता सर्वाधिक है? तो ये सभी को पता है क्या हो जाएगा, रोहतास जो है, रोहतास में महिलाओं का सर्वाधिक साक्षरता है रोहतास में, और पुरुष का भी। तो बिहार में बिहार के जिला जो रोहतास है उसमें महिला और पुरुष दोनों का साक्षरता दर जो है अधिक है।
अगला प्रश्न है, नील सत्याग्रह बिहार में कहाँ प्रारंभ हुआ था? तो ये चंपारण में हुआ था, सभी को पता है। और राजकुमार शुक्ल के कहने पे महात्मा गांधी ने ये नील सत्याग्रह जो था चंपारण में शुरू किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार लोक शिकायत अधिनियम कब पारित किया गया? देखिए फिर से बिहार लोक शिकायत यहाँ पे पूछा जा रहा है, बिहार लोक शिकायत अधिनियम। प्रश्न को समझिएगा तो प्रश्न का जो आंसर है वो आसानी से याद रहेगा और बनेगा। तो बिहार लोक शिकायत पूछा जा रहा है, तो बिहार लोक शिकायत अधिनियम कब पारित किया गया था? तो ये किया गया में पंचायत समिति के अकेक्षण नियोजन और वित्त का अध्यक्ष कौन होता है? ये है सेवेंटी थ्री का प्रश्न। यहाँ पे मैंने क्या बताया था, सेवेंटी टू का क्या बताया था आंसर, दो अक्टूबर 2016 को। इसे सुधार कर लीजिएगा, दो अक्टूबर 2016 हो जाएगा। और तिहत्तर सेवेंटी थ्री का जो आंसर होगा वो हो जाएगा पंचायत समिति के प्रमुख। ठीक है, अगला प्रश्न है सेवेंटी थ्री, बिहार में पहला कांग्रेस अधिनियम यानी अधिवेशन कहाँ हुआ था? सेवेंटी फोर का है। तो देखिए बिहार में सिर्फ दो ही अधिवेशन हुआ था, एक गया का हुआ था और एक पटना यानी कि बांकीपुर में हुआ था। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है बांकीपुर यानी कि पहला अधिवेशन जो हुआ था ना, तो पटना के बांकीपुर में हुआ था। ध्यान में रखेंगे, बिहार में जो कांग्रेस अधिवेशन हुआ था दो ही हुआ था, एक बांकीपुर पटना और एक दूसरा गया का हुआ था। तो बांकीपुर का जो हुआ था, यहाँ लिखते थे पटना, कब हुआ था? तो 1912 ईस्वी भी याद रखेंगे, 1912 एक्स्ट्रा फैक्ट है ये, 1912। और दूसरा गया में जो हुआ था 1922 यानी 10 साल के बाद हुआ था, तो हो जाएगा 1922। बस दो ही याद रखना है, बिहार में गया पहला अधिवेशन बांकीपुर पटना 1912 और दूसरा गया 1922। अगला प्रश्न है, बिहार में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सचिवालय गोलीबारी की घटना कब हुई थी? देखिए हम सभी जानते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था। महात्मा गांधी के द्वारा 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट लाया गया था 1942 में। तो बिहार भी उसे अछूत नहीं रहा है, बिहार भी उसमें अपनी भागीदारी था, बिहार का भी। तो जो सचिवालय गोलीबारी हुई थी घटना, वो कब हुई थी ये पूछा गया है प्रश्न में। तो ये हुआ था 11 अगस्त 1942 को, ध्यान में रखेंगे 11 अगस्त 1942, 11 अगस्त 1942।
अगला प्रश्न है, बिहार में प्रसिद्ध मंदारगिरी मंदिर कहाँ अवस्थित है? सेवेंटी सिक्स का आंसर तो ये बांका में है। सेवेंटी सिक्स का आंसर हो जाएगा बांका। अगला प्रश्न है, बिहार में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किस जिला को अपराधी जिला घोषित किया गया था? देखिए भारत छोड़ो आंदोलन से बहुत प्रश्न आ रहे, इसे ध्यान में रखेंगे। तो सेवेंटी सेवन को हो जाएगा जो सारण जिला है उसे अपराधी घोषित किया गया था। अगला प्रश्न है, बिहार में स्वदेशी आंदोलन के दौरान राखी बंधन दिवस मनाया गया था। तो हम सभी जानते हैं कि जो बंगाल विभाजन हुआ था 1905 में हुआ था बंगाल विभाजन, तो उसी को लेके स्वदेशी आंदोलन भी अपनाया गया था और राखी बंधन दिवस भी मनाया गया था। स्वदेशी आंदोलन, बंगाल विभाजन ध्यान में रखेंगे, इसी के में किया गया था। तो बिहार में स्वदेशी आंदोलन भी हुआ था और पूरे भारत में भी हुआ था। तो राखी बंधन दिवस कहाँ मनाया गया था ये पूछा जा रहा है। तो 78 का आंसर हो जाएगा दरभंगा। ठीक है, दरभंगा में मनाया गया था। अगला प्रश्न है, बिहार के वित्त मंत्री को आ, कौन नियुक्त करता है? तो बिहार के वित्त मंत्री को कौन नियुक्त करेगा? राज्यपाल या फिर विधानसभा के अध्यक्ष, विधान परिषद के अध्यक्ष या फिर मुख्यमंत्री। तो 79 का जो आंसर हो जाएगा वो राज्यपाल ही करते हैं, वित्त मंत्री को नियुक्त करते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार में सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? ये है 80 का प्रश्न है। तो बिहार में देखिए बात करें तो अभी तक आठ बार राष्ट्रपति शासन, आठ बार ध्यान में रखेंगे इसके। अब उतने डिटेल में तो हम नहीं जाएंगे कि किसके किसके समय में राष्ट्रपति शासन लगा था, लेकिन मैंने बता दिया कि बिहार में सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन यानी कि अभी तक आठ बार बिहार में राष्ट्रपति शासन लगे हैं। लेकिन प्रश्न है कि सर्वप्रथम पहली बार कब लगाया गया था बिहार में, तो वो था 1968। ठीक है, 1968 आंसर हो जाएगा। और कितने बार? आठ बार। अब है बिहार में कुल सड़क निर्माण के लिए सरकार ने किस कंपनी के साथ अनुबंधन किया है? अब ये जो है ना, ये है थोड़ा सा करेंट अफेयर हो जाता है, इसलिए उस वक्त का था, तो तातिया कंस्ट्रक्शन याद रखेंगे इसे। अगला प्रश्न 83, जूट के उत्पादन में बिहार कौन सा जिला अग्रणीय है? जूट के उत्पादन में तो आप सभी को पता है, जूट के उत्पादन में बिहार का कौन सा जिला अग्रणी है तो वो अररिया क्या हो जाएगा? कटिहार। वैसे अररिया भी है। किशनगंज में क्या है? चाय के लिए है किशनगंज। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह में बाबू कुंवर बिहार के किस क्षेत्र के नेतृत्व ने किया था, यानी नेतृत्व प्रदान किया था? तो हो जाएगा आरा। अगला प्रश्न है 84, नवनिर्मित नालंदा विश्वविद्यालय के विजिटर कौन थे? विजिटर, नवनिर्मित नालंदा विश्वविद्यालय के विजिटर कौन थे? तो यहाँ देखिए चार ऑप्शन दिया हुआ है, चार ऑप्शन, और इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा देखिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न है, बिहार में लगभग कितने क्षेत्र पर कृषि कार्य होता है? 85 का, तो लगभग देखेंगे तो 60% पे क्या होता है? कृषि होता है। अगला प्रश्न है, बिहार में कितनी साक्षरता दर 2001, ठीक है, 2001 की जनगणना के अनुसार पूछा गया है, बिहार में कितनी साक्षरता दर 2001 की जनगणना के अनुसार है 86, तो वो हो जाएगा 47.53%, forty three, forty seven point five three percent जो है 2001 के जनगणना के अनुसार बिहार के साक्षरता दर था। और अभी दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार अगर देखें, 2011 की जनगणना के अनुसार देखें तो बिहार का साक्षरता दर लगभग या 61% या फिर उससे भी कहीं थोड़ा ज़्यादा कहीं कहीं देखने को मिलता है। अगला प्रश्न है, प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? तो ये हिस्ट्री का पार्ट है। प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? तो वो था कुमारगुप्त, कुमारगुप्त था। अगला प्रश्न है, मुंगेर में किसकी राजधानी थी? तो मुंगेर ने मतलब किस शासक ने मुंगेर को अपनी राजधानी बनाया था? तो वो मीर कासिम जो था उसने मुंगेर को अपनी राजधानी बनाई थी। अगला प्रश्न है, फणीश्वर नाथ रेणु का जन्म कहाँ हुआ था? 89। तो फणीश्वर नाथ रेणु का देखिए इसमें थोड़ा डिस्कशन करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें जो प्रश्न है वो जिसमें फणीश्वर नाथ रेणु का जो जन्म हुआ था प्रश्न ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, ठीक है, थोड़ा गुमराह किया गया है और थोड़ा दिमाग लगाएंगे तो ये बन भी जाएगा। देखिए कैसे, फणीश्वर नाथ रेणु का जो जन्म हुआ था वो हुआ था अररिया में, कहाँ हुआ था? अररिया में हुआ था फणीश्वरनाथ रेणु का जन्म। और बता दें कब हुआ था? फणीश्वरनाथ रेणु का जन्म हुआ था 1921 में। ध्यान में रखेंगे इसको, अगर प्रश्न आया है तो इससे प्रश्न बन सकता है। 1921 में जन्म हुआ था फणीश्वरनाथ रेणु का अररिया में। अब बोलिए अररिया कहाँ है? तो अररिया जो है पूर्णिया प्रमंडल का क्या है, हिस्सा है। पूर्णिया प्रमंडल का हिस्सा है अररिया। तो देखिए यहाँ पे पूर्णिया दिया हुआ है, तो एक तरह से क्या हो गया, सही हो गया। तो यही आंसर हम क्या करेंगे, लगाएंगे, क्योंकि पूर्णिया अररिया का क्या है, प्रमंडल है। और फणीश्वरनाथ का जन्म जन्म कहाँ हुआ था? अररिया में हुआ था। अब बिहार में कुल कितने प्रमंडल है? तो बिहार में कुल जो प्रमंडल है तीन नौ है, बताए थे फर्स्ट वीडियो में हमने, ठीक है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या कितनी थी? देखिए 2001 की जनगणना के अनुसार इसमें पूछा गया है, 2001 के जनगणना के अनुसार तो इतना था। ये डेटा याद रख सकते हैं या फिर नहीं भी। अगला प्रश्न है, पटना हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए पटना हाई कोर्ट की स्थापना, और ये 1916 1917 दो ऑप्शन देकर आपको कंफ्यूज कर देगा ये प्रश्न, तो इसे ध्यान में रखेंगे। पटना हाई कोर्ट की स्थापना हुई थी 1916 में और पटना विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी 1917 में, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। अब इसे याद कैसे रखेंगे? पटना हाई, तो हाई है यहाँ पे, ये जो हाई लिखा हुआ है इससे समझ आएगा कि हाई यानी कि फर्स्ट में, तो फर्स्ट में क्या आएगा, 16, तो 1916 ध्यान में रखेंगे। और पटना विश्वविद्यालय 17 में। अगर थोड़ा लॉजिक लगाएंगे तो क्या होगा, याद हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिहार में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो कितनी है, 40 है। अगला प्रश्न है, नदी जो बिहार का शोक कहलाती है क्या है, 94। वो क्या हो जाएगा, बिहार का शोक एक ही है, कोसी, क्योंकि यह मार्ग बदलने में क्या है, काफ़ी माहिर है, मार्ग बदलती है जिससे ये बिहार का शोक कहलाती है। अगला प्रश्न है 95, बिहार यानी 1930 में बिहार किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? 1930 में बिहार किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? और यहाँ पे चार ऑप्शन है, राजेंद्र प्रसाद है, मुजफ्फर अहमद है, स्वामी सहजानंद है और सी आर दास है। तो 95 का 2।
यानी स्वामी सहजानंद जो है 1930 में बिहार सभा के उन्होंने नेतृत्व किया था। अगला प्रश्न है, बिहार राज्य बिहार राज्य विभाजन कर झारखंड राज्य कब बना था? तो ये आप सभी को पता होगा कि कब बना था। तो ये बना था 2000, यानी पूरा अगर बात करें तो 15 नवंबर 15 नवंबर 2000 को बिहार जो है झार झारखंड जो है, बिहार का ये झारखंड का ये क्या हुए थे, अलग हो गए थे। 97 गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म भूमि है, वो क्या है, पटना है। अगला प्रश्न है, बिहार के सीमावर्ती राज्यों की संख्या है। 98 का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तीन जो है बिहार के सीमावर्ती राज्यों की संख्या है। अगला प्रश्न है, यानी कहने का मतलब कि बिहार सीमावर्ती राज्य मतलब क्या, यानी बिहार का अगर मैप देखेंगे ना, बिहार का मैप अगर देखते हैं तो यहाँ पश्चिम में यूपी है, दक्षिण में झारखंड है, अब पूरब में क्या है, पूरब में पश्चिम बंगाल है। तो यही कहने का मतलब कि सीमावर्ती राज्य, तो बिहार से कितने राज्य लगते हैं, तो यूपी है और ये है और ये, तीन राज्य सीमा बनाते हैं, तो इसलिए इसका तीन आंसर। और ऊपर में क्या है, ऊपर में नेपाल है। और 99 का प्रश्न है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्र संग्राम के सेना नायक वीर कुंवर सिंह का स्वर्गारोहण निम्नलिखित तिथि को हुआ था, यानी कि उनका मृत्यु कब हुआ था पूछा जा रहा है। 99 का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 10 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को वीर कुंवर सिंह का मृत्यु हुआ था, 10 अप्रैल अठारह सौ अंठावन। और जो युद्ध शुरू हुआ था अठारह सौ सत्तावन में। और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है और नेक्स्ट इसका बाद इसका उपयोग पढ़ेंगे। सौवा प्रश्न देख लेते हैं अभी। बिहार के महान स्वतंत्रता सेनानी वीर कुंवर सिंह का जन्म अस्सी का संबंध है। तो ये प्रश्न जो काफ़ी बार रिपीटेड होता है। वीर कुंवर सिंह का जो है उनका संबंध कहाँ से होगा, तो वो जो थे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से उनका संबंधित था, तो अठारह सौ सत्तावन हो जाएगा, क्योंकि अठारह सौ अंठावन में देखें तो उनका मृत्यु ही हो गया था, तो 1905 तो होगा नहीं, अठारह सौ पैंसठ भी नहीं होगा। अब भारत की स्वतंत्रता तो है ही नहीं, तो अठारह सौ सत्तावन का हो जाएगा इसमें। तो देखिए अगला प्रश्न है जो आ गया 101, इसे हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। और हमने अभी तक हंड्रेड प्रश्न को क्या किया, bihar gk जो है उसके हंड्रेड एम सी क्यू कर लिए। आप चाहें तो इसे एक रिवीजन क्लास के तौर पे ले सकते हैं, अगर आप सभी को पहले से ये सारे आंसर आते हैं तो।
ठीक है। और इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब भी कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में फिर हम लोग क्या करेंगे, पचास एमसीक्यू फिर करेंगे और इसका प्लेलिस्ट मैं बना दूंगी, प्लेलिस्ट बना बना दूंगी, आप लोग देख लीजिएगा शुरू से। और टेलीग्राम जो चैनल है डिस्क्रिप्शन में उसका मैं लिंक दे दूंगी, वहाँ से आप इसका pdf डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए ठीक है, जय हिंद।